Hey guys, what's up? Welcome to the newest episode of this series. Yes, ये हमारा Seventh episode है of reselling earning tips and tricks. कितना अच्छा लग रहा है ना, जैसे एपिसोड्स बढ़ते जा रहे हैं वैसे ही एक्साइटमेंट बढ़ती जा रही कि अब नेक्स्ट एपिसोड कौन सा देखने मिलेगा। तो ये episode one of my favourite episode होने वाला है, because इस वाले एपिसोड में मैं बात करने वाला हूँ कुछ ऐसे बिजनेसेस का जो आपको एक्चुअली में अच्छे प्रॉफिट्स देंगे, विच मिनिमम आप इन्वेस्ट करें। मतलब आपने कुछ ज्यादा नहीं, आपका कुछ इन्वेस्टमेंट रहेगा 20 से 30 MILLION के आसपास का, उसके बाद आपको मिलने वाला है कड़क वाला प्रॉफिट्स। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हो चैनल पे, अगर आपने अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो, बिकॉज हमें रीच करना है 10,000 सब्सक्राइबर्स। I know थोड़ा सा बड़ा गोल बता रहा हूं मैं, बट स्टिल इस बड़े गोल को अगर आपने इसी तरह सपोर्ट किया तो ये बड़ा गोल बहुत ही जल्दी छोटे समय में कंप्लीट हो जाएगा। तो yes, it is all depend upon you guys. 50 like का गोल है इस वीडियो का। इसी तरह आप डोनेशन करके भी अपना सपोर्ट दिखा सकते हो बाय स्कैनिंग क्यूआर कोड, आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, वरना यूपीआई आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और हाँ, जितने भी डोनेशंस आएंगे गाइस, उस सारे डोनेशंस को शाउट आउट मिलेगा नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो में। जैसे कि लास्ट वाले वीडियो में एक डोनेशन आया है हमें, तो रोनित मीना ने किया है। Thank you so much Ronit Meena for your one and one, one plus one, two rupees donation. हमारी जो शुरुआत हुई है डोनेशन की बहुत ही अच्छी हुई है, एक रुपए से शुरुआत हुई है। जितने भी आप ये पैसे डोनेट करोगे ये सारे पीसी स्पेक्स या तो कंटेंट मेकिंग में जाएंगे ये चैनल के लिए। और यस, इस वाले वीडियो के बाद आप देखने वाले हो बहुत ही तगड़ा वीडियो। ट्रस्ट मी, वो वीडियो मिस आउट मत करना, बहुत ही यूनिक वीडियो, यूनिक कंटेंट है। तो चलो चलते हैं अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं आपको किस बिजनेस में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, है ना। Let's go. तो यस गाइस, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो बार बार ये चीज पूछते हैं कि यार बनी भाई हमें ये चीज बताओ कि कौन सा बिजनेस खरीदे। मैंने बहुत सारे ऐड भी देखे हैं, buying businesses in 20 million, buying businesses in 30 million, buying businesses in 40 million, buying businesses in 50 million. Yes, available है। प्राइवेट बिजनेस को देखोगे तो ऐसे Grand RP में बहुत सारे बिजनेसेस अवेलेबल हैं जो आपको मिल जाएगा with in 30 to 40 to 50 million के अंडर। इवन दो आपको 15 MILLION 20 MILLION के भी अंडर मिल जाएगा, बट ये जो भी बिजनेसेस है, जैसे मैं नाम ले लेता हूँ, एटीएम बिजनेसेस है जो आपको अंडर 15 टू 20 MILLION, आजकल तो उसका भी प्राइस 60-70 MILLION जा रहा है, but still I don't know why, but there is no profit, not investable first of all. And second business की मैं बात करूँ तो आप देखोगे मार्केट में ऐसे गैस स्टेशन हैं एंड जूस शॉप्स हैं, बहुत ही रेयर लोकेशन से जो गैस स्टेशन आपको प्रॉफिट दे रहे हैं, बट स्टिल बहुत Reselling करना पड़ता है उसके अंदर। Reselling मतलब आप खुद ही जाके बाय करो एंड फिर वापस से जाके सेल करो, बहुत हेक्टिक हो जाता है आपके लिए। तो सबसे बेस्ट बिजनेस कौन सा है मैं बताऊं तो उससे पहले मैं आपको कुछ एग्जांपल्स और दे देता हूं। जैसे जूस शॉप्स है, जूस शॉप के ऊपर मैंने बनाया था, थोड़ा है जूस शॉप के अंदर भी प्रॉफिट है, बट वो अगेन रेयर वाला। अगर आप देखो मेरे पास ये वाला जूस शॉप था। अभी वैसे तो जितने ही प्राइवेट बिजनेसेस आप देखोगे ना, सारे बिजनेसेस जो है वो ठप हो चुके हैं, मतलब उनमें कोई भी प्रॉफिट नहीं है, वेस्ट ऑफ मनी है। अगर आपके पास पैसे ऐसे ही पड़े हैं तो आप जाके ले लो, रख लो। नहीं पड़े हैं, आप प्रॉफिट वाला बिजनेस ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही सही वीडियो है एंड मेरे लिए भी बहुत ही फेवरेट वीडियो है। तो अब आप बोलोगे कि यार बनी भाई कोई भी प्राइवेट बिजनेस अगर नहीं है अफोर्डेबल या नहीं है इन्वेस्टेबल, तो ऐसा कौन सा बिजनेस आप बताने वाले हो जो एक्चुअली में इन्वेस्टेबल है? यस, मैं बताने वाला हूँ। देखो इसमें एक दो बिजनेसेस हैं जो आपको एक्चुअली में बहुत सारा पैसा दे सकते हैं। जैसे आप देखोगे कार शेयरिंग है, या आप देखोगे हार्ट बना हुआ है ना, यहाँ के पास जो आपको गाड़ियां मिलती हैं जहाँ पे आप रेंट करते हो गाड़ियां, उसको बोलते हैं कार शेयरिंग। तो वो कार शेयरिंग आपको प्रॉफिट दे सकता है। एंड सिर्फ पीएच के पास नहीं, इसे बहुत सारी जगह पे है, जैसे सैंडी शोर्स में भी जो पीएच है उसके पास भी है, ऐसे बहुत सारी जगह पर है, तो वो कार शेयरिंग आपको प्रॉफिट दे सकता है। दूसरा पार्किंग। अब पार्किंग में आपको एक बात बताऊं, पार्किंग में आपको ना रेयरली बिजनेसेस ही पार्किंग वाले जो है वही आपको प्रॉफिट दे सकते हैं। जैसे मैं जो पार्किंग की बात कर रहा हूँ, ये वाली पार्किंग, ये वाली पार्किंग का प्रॉफिट बहुत अच्छा है। कुछ ऐसे सिलेक्टेड पार्किंग है जिनका प्रॉफिट्स है, बाकी तो वेस्टेबल है। एंड अगर मैं बाकी बिजनेसेस की बात करूं तो चिप ट्यूनिंग, चिप ट्यूनिंग में इसकी बात कर रहा हूँ गाइस, बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट है। तो चिप ट्यूनिंग जितने भी हैं इसके अंदर बहुत प्रॉफिट है, लेकिन ये एक्चुअली में मालूम है वन बिलियन के ऊपर जाता है, तो मतलब ये इसका तो सोचना ही छोड़ दो। और जिनके पास है वो सेल भी नहीं करते हैं, तो दिमाग से ही निकाल दो। यस, मैं बात करने जा रहा हूँ प्लांटेशन का। प्लांटेशन, अब आप बोलोगे प्लांटेशन के लिए तो फैमिली होना जरूरी है। यस, सबसे पहले ध्यान से सुनना, मेरी कोई भी वीडियो आप देख रहे हो ना, सबसे पहले उसको ध्यान से सुनो, मैं उसमें क्या बोलता हूँ और मैं क्या बता रहा हूँ, उसको ध्यान से सुनो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप नहीं सुनोगे तो आपको आधी अधूरी जानकारी मिलेगी, फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे ऐसे हुआ है। तो ये जो बिजनेस है गाइस प्लांटेशन वाला, इसमें देखो चार आते हैं प्लांटेशन। एक आता है कैबेज का, दूसरा आता है पंपकिन का, तीसरा आता है मैंडरिन और चौथा आता है पाइनएप्पल। ये चार प्लांटेशन बिजनेस है। अब पहली बात तो आपको ये प्लांटेशन बिजनेस लेने के लिए ना आपके पास फैमिली होनी चाहिए, जिसका ओनर भी आप ही होना चाहिए। अगर आप नहीं हो तभी भी आप ले सकते हो, बट उसका आगे मैं वीडियो में बताता हूँ कैसे। तो सबसे पहले समझते हैं कि फैमिली, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है जो फैमिली से कैसे कमाए पैसे फैमिली बना के, उसका वीडियो का लिंक मैंने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जाके देख लेना, वो भी इन्वेस्टेबल है, वहां से भी आप पैसे कमा सकते हो। ये जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं ये बता रहा हूँ कि आप कौन से बिजनेस में इन्वेस्ट करें। ये बहुत लोगों के दिमाग में स्टक होता है कि यार Grand RP में आए तो एक बिजनेस तो चाहिए। तो मैं आपको बोलूंगा कोई भी प्राइवेट बिजनेस मत लेना। सबसे पहले तो आप ये डिसाइड करना कि आपको खुद की फैमिली बनानी है या किसी फ्रेंड के फैमिली में जाना है। किसी और दूसरे की फैमिली में, अननोन फैमिली में जाके आप मत करना। देखो पहली बात तो इसमें एक चीज है, अगर प्लांटेशन बिजनेस आप लेना सोचोगे, अगर आपकी खुद की फैमिली नहीं है तो सबसे पहले जो फैमिली का ओनर है ना उसको आपको पैसे देने पड़ेंगे, वो वो बिजनेस लेगा, या तो डेप्यूटी डेप्यूटी ले सकता है और या तो ओनर ले सकता है। तो मैं आपको बोलूंगा ओनर से ही सीधा बात करना, डेप्यूटी से मतलब नहीं है, जो ओनर है उससे बात करना। अगर अननोन फैमिली में, मैं तो बोलूंगा अननोन फैमिली में लेना ही मत। अगर आपका कोई खास दोस्त है, उसकी फैमिली है, खास दोस्त है, दोस्त की भी बात नहीं कर रहा हूँ, खास, किसी पे भी भरोसा करने लायक नहीं है। दुनिया ऐसी है, गेम में भी दुनिया ही चल रही है, गेम में भी पॉलिटिक्स ही चल रहा है, तो गेम में अगर आप हो तो खास दोस्त पे ही विश्वास करना, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे बहुत रेयर मोमेंट होता है जहाँ खास दोस्त भी आपके पीछे ऐसे चाकू मार देते हैं, <laughs> They backstab you, but still कोई खास आपका दोस्त है जिसको आप बहुत टाइम से जानते हो तो आप उससे बात करके डील करके आप कर सकते हो। तो इसमें देखो कि मेन क्या होगा, फैमिली का जो ओनर है वही प्लांटेशन ले सकता है और वही प्लांटेशन को सेल कर सकता है। अगर डेप्यूटी है तो वो भी प्लांटेशन को ले सकता है, वो भी प्लांटेशन को सेल कर सकता है। तो डेप्यूटी से मतलब नहीं है, मैं ओनर डायरेक्ट की बात कर रहा हूँ, आपको जाके ओनर से बात करनी है, जो भी सो कॉल्ड आपका फ्रेंड है उससे बात करनी है और उससे बोलना है कि मैं इतने पैसे हैं, आप उन प्लांटेशन लेते, कोई भी एक्स अमाउंट का प्लांटेशन लो। अगर देखो मेन बात ये ना, अगर ये बिजनेस खरीद रहे हो उसमें डिसएडवांटेजेस है, पहले ध्यान से सुनना। ये बिजनेस खरीद रहे हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप चार से छह घंटा या सात घंटा खेल रहे हो तभी ही खरीदना। अगर आप चार घंटा सिर्फ खेलते हो ना तो I would suggest you to go for cabbage plantation. देखो कैबेज प्लांटेशन कैसा वर्क करता है मैं बता दूं पहले। आपका प्लांटेशन आप देख रहे हो ना, ये फार्मिंग है, यहीं पे सारे प्लांटेशन है, ये एफ एफ करके दिख रहा है ना आपको, एफ एफ, ये जितने भी फार्मिंग है ना ये प्लांटेशन है। टोटल पंद्रह प्लांटेशन है। अब ये पंद्रह में से ना कोई दस मतलब टेन सीड्स का प्लांटेशन है जहाँ पे आप दस ही सीड लगा सकते हो, कोई पंद्रह सीड्स का प्लांटेशन है, कोई बीस सीड्स का प्लांटेशन है, मैक्सिमम बीस है और मिनिमम दस है। इसमें हो सकता है कैबेज आपको टेन बेड्स का मिले, टेन बेड्स मतलब जहाँ पे आप दस ही कैबेज लगा सकते हो, जो उसमें से जो भी आपको प्रॉफिट मिलेगा वो। फिफ्टीन बेड्स मतलब फिफ्टीन ही कैबेज सीड्स लगा सकते हो, जो भी प्रॉफिट मिलेगा वो। ट्वेंटी बेड्स मतलब वो ट्वेंटी कैबेज सीड्स लगा सकते हो और जो भी प्रॉफिट मिलेगा। तो जितना ज्यादा आप लगाओगे उतना ज्यादा प्रॉफिट आपको मिल सकता है। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कैबेज लेना। अगर आप सात से आठ घंटा भी खेलते हो ना तो कैबेज ही लेना। कैबेज ट्राई करो कि आप बीस बेड्स का लो, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा। बाकी में भी प्रॉफिट है, कोई दिक्कत नहीं है। डेली का भी आप डेढ़ से दो लाख भी कमा रहे हो ना तो भी बहुत है। लाइक ये जो अमाउंट है ना, ये अमाउंट आपको प्राइवेट बिजनेसेस भी नहीं देते हैं, जहाँ जो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आपका ट्वेंटी बेड्स का आपने ले लिया कैबेज का और आपने दो बार कर लिया दिन में, ट्रस्ट मी आप जो प्रॉफिट बनाओगे ना एक दिन का, मतलब जो प्राइवेट बिजनेसेस है ना वो इसके आसपास भी नहीं है। तो ये सारे अभी देखो इसमें ना कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है, जैसे कि आपने प्लांटेशन बिजनेस ले लिया बट स्टिल आपकी खुद की भी फैमिली है, आपने खुद भी बाय किया है, तो भी आपको ये ध्यान रखना है। कोई भी प्लांटेशन ले रहे हो आप, आपको डेली का वन टाइम प्रॉफिट निकालना है। मतलब जैसे आपने कैबेज लिया, कैबेज कितने घंटे में बनता है? चार घंटे में। आपको चार घंटा एवरी आवर जाके नरिश करना है। सबसे पहले तो आपको पता है सीड्स का, आपको पता है कैसा रहता है सीड्स। आप कहाँ पे भी प्लांटेशन करोगे तो आपको हर घंटे के थर्टी मिनट पे, आप ये देख रहे हो ना अभी फोर्टीन सेवनटीन हो रहा है ना, तो फोर्टीन थर्टी जैसे होगा आपको वहां जाके नरिश करना पड़ता है, मतलब वो पानी देना पड़ता है हर घंटे। तो कैबेज के लिए आपको चार घंटा करना पड़ेगा, ये पंपकिन के लिए आपको पांच घंटा करना पड़ेगा, मैंडरिन के लिए छह घंटा और पाइनएप्पल के लिए सात घंटा। तो सबसे ज्यादा पाइनएप्पल और मैंडरिन ही टाइम लेता है। अगर आप ले सकते हो तो पंपकिन लेना बीस बेड्स का, पांच घंटा खेल सकते हो, और अगर आप चार घंटा ही खेल सकते हो, मतलब आठ घंटा, आठ से दस घंटे खेल सकते हो, तो कैबेज और पंपकिन में ही जाना, बिकॉज ये ज्यादा प्रॉफिटेबल है। उसमें दो बार आप कर सकते हो। समझ लो आप गेम में नहीं भी हो ना, आप उतना घंटा नहीं भी खेल पा रहे हो, तो आप ऐसे कर सकते हो। अगर पीसी आपके आसपास में है तो आप ऐसे कर सकते हो। आपको पता रहना चाहिए कि जो टाइमिंग आपका इसमें चल रहा है, इन गेम चल रहा है, वो आईआरएल में कितने टाइम पे होता है, तो आप जाके नरिश कर सकते हो। जैसे फोर्टीन थर्टी हर घंटे का जो थर्टी मिनट्स होता है ना, आधा घंटा, आधे घंटे से लेके वो एक घंटा कंप्लीट होने तक का टाइम, मतलब आधे घंटे का टोटल टाइम होता है आपके पास नरिश करने का। जैसे 14:30 हुआ तो आपका नरिश स्टार्ट हो गया, मतलब आप नरिश जाके कर सकते हो। अब वो 30 से लेके 15 कंप्लीट होने तक आपके पास टाइम है, तो ये आधे घंटे में कभी भी आप लॉग इन करके जाके नरिश कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो ऐसा। लेकिन एक बात याद रखो, अगर आपने कभी भी नरिश नहीं किया और आपके पास टाइम खत्म हो गया, आप रात में सो गए और आपने प्रॉफिट ही नहीं कलेक्ट किया उस दिन, तो आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया रहेगा ना प्लांटेशन में, जो भी प्लांटेशन आपने लिया रहेगा, कैबेज, पंपकिन या मैंडरिन या पाइनएप्पल, वो चला जाएगा ऑक्शन में। ऑक्शन मतलब वो चला जाएगा यहाँ पे फैमिली बिजनेसेस में चला जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, तो वो उसको कोई और भी खरीद सकता है, तो मतलब आपका पैसा गया। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देखो पहली बात तो खुद फैमिली क्रिएट करने जाओगे तो आपको कम से कम ना 20 MILLION तो फैमिली में लग जाएंगे। दूसरा आपका घर जो रहेगा उसका अलग प्राइस, एंड उसके बाद आप जो बिजनेस लेने जाओगे वो 30 से 40 से 50 MILLION, अभी थोड़ा रेट्स हाई हुआ है तो अंडर 50 तो मिल ही जाएगा आपको, तो इतने में लग जाएंगे, टोटल 70 टू 80 MILLION आपके लग जाएंगे। तो बहुत जनों को ये पता नहीं होता, स्टिल मैं बता रहा हूँ, कोई और बिजनेस इन्वेस्टेबल नहीं है गाइस, कोई भी और बिजनेस इन्वेस्टेबल नहीं है इस रेंज में मैं बोल रहा हूँ। ऐसे कुछ बिजनेसेस हैं जो ऑब्वियसली आपको प्रॉफिट देते हैं, बट उनकी प्राइसेस बहुत हाई है, उतना इन्वेस्ट करने जाओगे इतना निकालने में टाइम लग जाएगा। बट स्टिल आप इसको वही अमाउंट में या उससे ज़्यादा के अमाउंट में भी Reselling ट्राई कर सकते हो, इसमें भी आप, आ, पैसे या प्रॉफिट कमाने का यहाँ से भी प्रॉफिट कमा सकते हो। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर Reselling सोच के खरीद रहे हो ना तो आप मिस आउट कर रहे हो, ये मत करना गाइस, गलती हो जाएगी। क्योंकि मेरा एक बार प्लांटेशन गया था, उसका भी मैं लिंक आपको आई बटन में दे दूंगा। मैंने प्लांटेशन लिया था उस टाइम पे मेरे को कोई भी नॉलेज नहीं था और वो मेरा प्लांटेशन चला गया मेरे हाथ से, मतलब एक दिन भी मैं नहीं कर पाया, उसमें कुछ प्रॉफिट नहीं कमा पाया, जो मैंने इन्वेस्ट किया था वो भी उस टाइम पे मैंने सस्ते में लिया था, अराउंड 15 MILLION में शायद लिया था। तो ये सारी चीजें थी। तो अगेन अगर आपको कोई भी चीज नहीं समझ में आई तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, या तो डिस्कॉर्ड ज्वाइन कर लेना, टिकट क्रिएट कर लेना सपोर्ट में जाके, एंड वहां हम बात कर लेंगे कुछ भी नहीं समझ में आया तो। अगर आपने अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, जाके सब्सक्राइब कर लो एंड लाइक कर देना, 50 लाइक्स का गोल है। अगेन अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो कुछ डोनेट करके तो क्यूआर कोड स्क्रीन पे आ रहा होगा, वहां स्कैन करके भी आप, अ, डोनेट कर सकते हो वाया जी पे। यूपीआई आईडी भी मेरी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उससे भी डोनेट कर सकते हो। तो again thank you so much Ronit Meena for your 2 rupees Google Pay. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then guys peace.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded.